श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग से केवल एक ही गुप्त चीज लेकर जरूर आना। आप यकीन नहीं मानोगे, इतना धन आएगा कि गिनते गिनते थक जाओगे। और भोलेनाथ के आशीर्वाद से, भोलेनाथ की कृपा से जीवन में आप बहुत उन्नति करोगे और आपके जीवन में जो भी आपको असफलताएं मिल रही है वह सफलता में बदलना शुरू हो जाएगी। तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिव भक्ति मार्ग में। सनातन धर्म में महाशिवरात्रि का विशेष महत्व है और फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। इस बार महाशिवरात्रि 18 फरवरी के दिन मनाई जाएगी और हिंदू मान्यता के अनुसार इस दिन भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का विवाह हुआ था। तो कहीं यही भी, ये भी वर्णन मिलता है कि भगवान भोलेनाथ आज ही के दिन प्रकाश के रूप में पृथ्वी पर प्रकट हुए थे। इसी दिन सृष्टि का निर्माण भी हुआ था। इस बार की महाशिवरात्रि 18 फरवरी 2023 को रात्रि आठ बजकर दो मिनट से शुरू होगी, जिसका समापन हो जाएगा 19 फरवरी 2023 को शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट पर। तो दोस्तों देखिए, शिवरात्रि का जो अर्थ होता है वह सबसे पहले आप जान लीजिए कि महाशिवरात्रि का अर्थ क्या होता है। देखिए, महा का अर्थ होता है महान और शिवरात्रि का अर्थ होता है Shiv की रात्रि, यानी कि Shiv जी की महान रात्रि। महाशिवरात्रि इसीलिए भी बेहद ज़्यादा शुभ मानी जाती है। कहा जाता है कि इस दिन किसी भी व्यक्ति द्वारा भगवान भोलेनाथ की थोड़ी सी भी पूजा साधना या क्रिया कर ली जाए तो उस व्यक्ति के जीवन की हर मनोकामनाएं महादेव पूर्ण करते हैं और उस व्यक्ति के जीवन में हर कष्ट खत्म हो जाते हैं और व्यक्ति के जीवन में धन की वर्षा होना शुरू हो जाती है। और अगर आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे तो कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। और वीडियो को यदि अभी तक आपने लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। आज मैं आपको बताऊंगी कि महाशिवरात्रि के दिन आपको Shiv मंदिर जाकर क्या-क्या करना चाहिए, भगवान भोलेनाथ को क्या अर्पित करना चाहिए, वहां से कौन सी एक गुप्त चीज आपको वापस लेकर आनी है ताकि आपके घर में गरीबी, दरिद्रता, परेशानी, कष्ट, दिक्कत, कुछ भी समस्या चल रही है तो वह खत्म हो जाए और आपके घर में सुख समृद्धि और ऐश्वर्य का आपको आवास मिले, सुख समृद्धि की आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहे और वृद्धि पैसों की होती रहे। ध्यान रखिए दोस्तों, महाशिवरात्रि का इंतजार हर व्यक्ति इसीलिए करता है ताकि उसको भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद मिल सके। और कहा गया है कि देवों के देव भगवान भोलेनाथ अगर किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दे तो उस व्यक्ति का साक्षात काल भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इसीलिए आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कैसे आप महाशिवरात्रि के दिन, जो कि बहुत ही पावन दिन माना गया है, इस दिन भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न कर सकते हैं, कैसे आप भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं और महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग की किस विधि से आपको पूजा करनी चाहिए और वह भी खास उपाय के साथ में आपको शिवलिंग पे क्या अर्पित करना चाहिए और वहां से क्या चीज़ एक लेकर आनी है ताकि आपके घर में अन्न और धन के भंडार हमेशा भरे रहें, अन्न धन की कभी भी कमी ना हो और आपके जीवन में कितनी भी बड़ी से बड़ी परेशानी हो, कितनी भी बड़ी दिक्कत आ जाए, मान लीजिए कि आपके जीवन में धन की समस्या है, मान लीजिए आपको नौकरी नहीं मिल रही है, आपको संतान अच्छी नहीं मिल पा रही, शत्रु ने आपको घेर रखा है, संतान के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं परंतु संतान नहीं प्राप्त हो पा रही है, पुत्र प्राप्ति के लिए परेशान है, तो महाशिवरात्रि का पावन दिन एक ऐसा दिन है जिस दिन कोई व्यक्ति थोड़े से भी कोई उपाय कर ले या कुछ भी एक छोटा सा कार्य शिवलिंग पे जाके कर ले, भगवान भोलेनाथ की पूजा कर ले, तो उस व्यक्ति की कितनी ही बड़ी मनोकामना क्यों ना हो, कितना ही बड़ा कष्ट क्यों ना हो, वह खत्म हो जाता है और उसकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। दोस्तों मान लीजिए आपके ऊपर कोई दोष लगा हुआ है, जैसे कि मान लीजिए शनि दोष, राहु दोष या पितृ दोष, किसी भी तरह का दोष हो, वह दोष महाशिवरात्रि के दिन थोड़ी सी पूजा करने से भी समाप्त हो जाता है। सारे दोष आपके खत्म हो जाते हैं, जीवन से सारी परेशानियां चली जाती है और आपके जीवन में जो भी धन का आगमन आना रुक गया है, धन नहीं आ रहा है, वह धन का आगमन भी वापस से शुरू हो जाता है। आपके जीवन में कोई भी परेशानी नहीं रहेगी। बस दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक देखिएगा और भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी और आपके जीवन की सारी परेशानी दूर हो जाएगी। एक बात शास्त्रों में भी कही गई है, जब भी हम भगवान भोलेनाथ की पूजा करते हैं उन हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि उन पर विश्वास करके पूजा करें, सच्ची श्रद्धा भक्ति भाव से पूजा करें। दोस्तों क्योंकि भगवान भोलेनाथ बहुत ही ज़्यादा भोले हैं, वे किसी भी व्यक्ति की हल्की से हल्की, साधारण से साधारण पूजा से भी प्रसन्न हो जाते हैं। इसीलिए दोस्तों महाशिवरात्रि के दिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अवश्य रूप से पता होनी चाहिए, क्योंकि महाशिवरात्रि के दिन अगर हम भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना करने जा रहे हैं और मान लीजिए उनकी पूजा के दौरान हमसे यदि कोई गलती हो जाती है तो भगवान कई बार क्या होता है क्रोधित तो नहीं होते, परंतु आपकी वो पूजा कहीं ना कहीं अधूरी रह जाती है। तो सही तरीके से यदि आप पूजन अर्चन करेंगे, भगवान से प्रार्थना करेंगे, तो साक्षात भगवान भोलेनाथ उसी दिन आपको आशीर्वाद भी प्रदान कर देंगे और आपके जीवन की समस्त परेशानियों को भी तुरंत ही दूर कर देंगे। और अब मैं आपको एक खास चीज़, एक खास उपाय बताने जा रही हूँ, जिसके लिए वीडियो को आप लास्ट तक अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले जाकर वीडियो को लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ओम नमः शिवाय जरूर लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो सबसे पहले आपको भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है। यह जितने भी उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ ये मंदिर जाकर ही उपाय किए जाएंगे। देखिए होता क्या है, कुछ लोग हमसे पूछते हैं कि दीदी घर के शिवलिंग पर हम नहीं कर सकते, क्या मंदिर जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मंदिर जाना ही पड़ेगा क्या? तो देखिए घर के शिवलिंग में और मंदिर के शिवलिंग में बहुत ही ज़्यादा फर्क होता है। देखिए जो मंदिर का शिवलिंग होता है उसकी जो एनर्जी होती है वो आपके घर के शिवलिंग से करोड़ों गुना ज़्यादा होती है। उसमें ऐसी सकारात्मक ऊर्जा होती है जिसके सामने अगर आप थोड़ी सी भी पूजा अर्चना कर देते हैं तो तुरंत ही उसका तेज आपको मिलता है और आपके जीवन में हर परेशानी जो कि बहुत लंबे समय से चली आ रही है, वह जितने भी आज उपाय बताए जा रहे हैं, आपके जीवन में जो भी परेशानी चल रही है वह इन छोटे से उपायों से बहुत जल्दी से दूर हो जाएगी और जो भी आपकी मनोकामना है वह तुरंत पूर्ण हो जाएगी। परंतु उसके लिए आपको मंदिर जाना ही पड़ेगा। और महाशिवरात्रि का जो पर्व है 18 और 19 फरवरी को पड़ रहा है, तो ये दो दिन ऐसे हैं कि अगर आप मंदिर जाकर भगवान भोलेनाथ जी की पूजा आराधना कर रहे हैं तो मान के चलिए दोस्तों आपके जीवन में कभी कष्ट आ ही नहीं सकता। पूरे साल आपके घर में धन और अन्न के भंडार भरे रहेंगे। तो आपको क्या-क्या ले जाना है वह कहीं पर देखिए या तो लिख लीजिए, क्योंकि यदि आप एक भी गलती कर देते हैं तो आपकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाएगी। और यह महाशिवरात्रि के पर्व पर, क्योंकि इस बार जो महाशिवरात्रि आ रही है बहुत सारे योग के साथ में आ रही है, जैसे सर्वार्थ सिद्धि योग है, अमृत योग है, पंचांगा योग है, इस तरह के 18 योग बन रहे हैं, जिसका फायदा यदि आपने उठा लिया तो मान के चलिए आपके जीवन की समस्त परेशानियां, समस्त दिक्कतें महादेव दूर कर देंगे। सबसे पहली चीज जो भगवान भोलेनाथ जी के लिए आपको मंदिर लेकर जाना है 18 और 19 तारीख के दिन, वह है जल। कई लोग कहते हैं कि दीदी जल तो शिवालय में भी मिल जाता है, Shiv मंदिर में भी जल की व्यवस्था होती है। तो देखिए दोस्तों वहाँ का जल तभी चढ़ाइए जब कोई दिक्कत हो, वरना घर से ही जल आपको लेकर जाना चाहिए। आखिर मन में सवाल आता है घर से ही जल क्यों लेकर जाना चाहिए? देखिए घर से जल इसलिए आपको लेकर जाना चाहिए ताकि भोलेनाथ पर चढ़ाने के लिए जो आप जल अपने घर से लेकर जा रहे हो उसके द्वारा आप भगवान भोलेनाथ से जुड़ जाएंगे और उस जल द्वारा अपनी समस्त दिक्कतें आप भगवान भोलेनाथ से कह पाएंगे। आप जैसे ही ये जल भगवान भोलेनाथ पर चढ़ाएंगे, अपनी समस्याओं को बताते हुए वह समस्याएं आपकी खत्म हो जाएगी। इसीलिए घर से जल लेकर जाया जाता है। और अब सबसे जरूरी चीज़, जो जल आप लेकर जा रहे हो उसमें 2 से 4 बूंद गंगा जल जरूर डाल लीजिएगा, क्योंकि गंगा जल डाले बिना आपकी पूजा संपूर्ण नहीं मानी जाती। तो जो भी आप तांबे का पात्र लेकर जाएं, सबसे पहले उसमें 2 से 4 बूंद गंगा जल डालें, उसके बाद आपको जल भरना है। और घर के जल से आपके घर का वास्तु दोष भी समाप्त होता है, पितृ दोष भी समाप्त होता है और आपके घर में जो भी परेशानियां चल रही है वो जल उसमें सोख कर लेता है, यानी जो भी नेगेटिविटी है वो जल के अंदर आ जाती है। तो जैसे ही जल आप शिवलिंग पर समर्पित करते हैं, आपके घर की वो नेगेटिव वाइब्रेशन भी खत्म होना शुरू हो जाती है। तो इसीलिए जल आपको घर से लेकर जाना है। और दूसरा कार्य जो आपको करना है वह है 3 पत्ती वाला बेलपत्र आपको अपने साथ लेकर जाना है। दोस्तों, बेलपत्र बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। और एक चीज़ आपको बता दूं, मान लीजिए आपने 1000 लड़कियों का कन्यादान किया और दूसरी ओर भगवान को एक बेलपत्र चढ़ाया, तो दोनों ही शास्त्रों में बराबर माने जाते हैं। इसीलिए बेलपत्र साथ में ज़रूर लेकर जाना चाहिए। एक बेलपत्र लेकर जाए चाहे वह खंडित नहीं होना चाहिए। और यदि आपको बेलपत्र नहीं मिल रहा है तो मंदिर से बेलपत्र उठाकर उसे धोकर भी आप भगवान को वापस अर्पित कर सकते हो। तीसरा आपको चाहिए सफ़ेद पुष्प। सफ़ेद पुष्प भगवान भोलेनाथ जी को चढ़ाए जाते हैं और सफ़ेद पुष्प भगवान भोलेनाथ को अत्यधिक प्रिय होते हैं। आप सफ़ेद आंकड़े के पुष्प भी ले सकते हो। और महाशिवरात्रि के दिन भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको मिल जाए और आपकी समस्त परेशानियां खत्म हो जाए, इसीलिए सफ़ेद फूलों से आपको भगवान का श्रृंगार शिवरात्रि के दिन अवश्य रूप से करना चाहिए। दोस्तों, सफ़ेद चंदन जो कि भगवान को सर्वाधिक प्रिय होता है, महाशिवरात्रि के दिन चंदन ले जाना अनिवार्य होता है। और ध्यान रखिएगा कि भगवान भोलेनाथ को आप जो दूध अर्पित करने जा रहे हैं वह दूध एकदम ताज़ा दूध होना चाहिए। आप चाहें तो गाय का दूध लेकर जाएं, गाय का दूध नहीं मिलता है, गाय का कच्चा दूध क्योंकि आपको अभिषेक के अंदर प्रयोग आता है तो कुछ लोग एक दिन पहले दूध मंगवा के रख लेते हैं, परंतु बहुत ज़्यादा बासी दूध हमें शिवलिंग पे अर्पित नहीं करना चाहिए। और कभी भी जो तांबे का आपका पात्र है उसमें आपको दूध नहीं लेकर जाना चाहिए, आप नॉर्मल दूसरे पात्र में, स्टील के पात्र में लेकर जाएं। अब आपको क्या करना है, दूध लेकर जाएंगे आप और आपको अपने साथ साथ क्या ले जाना है वह भी जान लीजिए, जिससे कि आपकी समस्त मनोकामना पूर्ण हो जाए। एक डिब्बी ले लीजिएगा, प्लास्टिक की ले लीजिए, कोई सी भी डिब्बी ले लीजिए, उसमें काली मिर्ची भर लीजिएगा। कम से कम अ, थोड़ी सी डब्बी भर जाए, मतलब बहुत कम क्वांटिटी ना हो, 50 ग्राम जितनी आप काली मिर्ची ले सकते हो या एक मुट्ठी जितनी काली मिर्ची एक डिब्बी में भर लीजिएगा। और एक लाल रंग के कपड़े में एक मुट्ठी लौंग रख लीजिएगा, मतलब लौंग कम से कम क्वांटिटी हो, 25-30 की संख्या में आपको लौंग रख लेनी है, ठीक है, बहुत कम भी नहीं और बहुत ज़्यादा भी नहीं। एक लाल रंग की पोटली तैयार कर लीजिएगा। इसके बाद अब जब आपको 18 या 19 तारीख को जब आप मंदिर जाएंगे, क्योंकि ये उपाय आप दोनों दिन कर सकते हो, 18-19 तारीख को जब आप मंदिर जाओगे तब आपको क्या करना है वो भी ध्यान से सुनिएगा। परंतु अभी भी अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इन चीज, किन चीज़ों को आपको मंदिर लेकर जाना है और क्या वापस लेकर आना है वह ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले जब आप मंदिर जाएंगे, ठीक है, 18 या 19 तारीख को, सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है कि मंदिर काले या नीले रंग के वस्त्र पहनकर आपको नहीं जाना है, आप कोई भी लाइट कलर के वस्त्र पहनकर जा सकते हो। इसके बाद सबसे पहले आपको पतली धार बनाते हुए भगवान भोलेनाथ का जल से अभिषेक करना है। इसके पश्चात आपको दूध अर्पित कर देना है। दूध अर्पित करने के बाद आप भगवान को सफेद चंदन अर्पित करिएगा। सफेद चंदन लगाने के बाद बेलपत्ती, बेलपत्ती लगाने के बाद फूलों से भगवान का श्रृंगार कर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, मंदिर में ही खड़े होकर जहां पर भी आपको स्थान जगह मिल जाए 1008 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर लीजिएगा। 1008 बार नहीं कर पा रहे हैं तो फिर 108 बार या फिर 1108 बार, तीनों में से कोई भी एक संख्या आप चुन सकते हैं। 108 बार तो ओम नमः शिवाय का जाप बहुत आसानी से आप मंदिर में खड़े होकर कर सकते हैं। इससे आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा महाशिवरात्रि वाले दिन। अब जो आप काली मिर्च की डिब्बी लेकर गए हो, उस डिब्बी को जहाँ से जल नीचे गिरता है, जलाधारी का जो स्थान होता है, वहां से छुआ के आपको अपने पास रख लेना है और उसमें से 7 दाने काली मिर्ची के आप शिवलिंग के ऊपर छोड़ दीजिएगा। जहां पर से जल नीचे गिरता है, जहां अशोक सुंदरी का स्थान होता है, जल नीचे गिरता है वहां पे आपको 7 दाने रख देने हैं और डब्बी को छुआ के अपने साथ वापस ले आइएगा। और जो आप लाल रंग की लौंग की पोटली लेकर गए हो उसे छुआ के आप अपने साथ वापस लेकर आ जाएंगे। और जो आप जल का पात्र लेकर गए हो, जिस भी जल में आप दूध वगैरह जो भी ले गए हो, उस जल के पात्र में जहाँ से जल नीचे गिरता है, जलाधारी का जल आपको भरकर लाना है। ऐसा नहीं कि आपने लोटा आधा जल बचा लिया, ऐसा नहीं करना है। जल पूरा शिवलिंग पे समर्पित करेंगे, थोड़ा सा जल आपको ले लेना है। अब मन में ये वहम आता है कि दीदी उस समय तो बहुत सारे लोग पूजा कर रहे होते हैं, तब हम क्या करें? तो देखिए, जैसे ही जल शिवलिंग पे अर्पित होता है तो वह जल अमृत में परिवर्तित हो जाता है। आपने सुना होगा शिवलिंग के आसपास 33 कोटि देवी देवता विराजमान रहते हैं उस जल को ग्रहण करने के लिए। और शिवरात्रि एक महारात्रियों में से एक मानी जाती है। शिवरात्रि का दिन बहुत साल का बड़ा दिन माना जाता है और इस दिन 64 योगिनी और 33 जो करोड़ जो देवी देवता होते हैं वो शिवलिंग के पास में विराजमान होते हैं उस जल को ग्रहण करने के लिए, उस अमृत को ग्रहण करने के लिए। तो जैसे ही आप पा-, पात्र में जल लेकर आते हैं तो वह जल अमृत समान बन जाता है। तो इस जल को आपको आपके घर में लाने के बाद सम सबसे पहले तो गेट पर छिड़किएगा, पूरे साल आपके घर में कोई नेगेटिव एनर्जी प्रवेश नहीं कर पाएगी। और उस जल को लाने के बाद सभी जो घर के मेंबर है उन्हें दो-दो बूंद जल ग्रहण करने को दीजिएगा। तो माइंड में, मन में जो भी नेगेटिव वाइब्रेशन है वो दूर हो जाएगी, आपके घर का एक सकारात्मक माहौल बन जाएगा और पूरे साल आपके घर में आपको धन की वर्षा होती दिखाई देगी और घर में बरकत दिखाई देगी। महादेव का संपूर्ण आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। और दूसरी चीज़, जो आप काली मिर्च लेकर गए हो उस काली मिर्च की डिब्बी को मंदिर में रख दीजिएगा और जो लौंग की पोटली लेकर गए हो उस पोटली को आप अपने घर, जो तिजोरी घर है उसमें रख दीजिएगा। हमेशा पूरे साल आपको बरकत नजर आएगी। और दूसरी चीज़, जो काली मिर्ची आप लेकर गए हो उसमें से जब भी आप किसी शुभ कार्य के लिए आप बाहर जा रहे हो, आपका बच्चा है एग्जाम के लिए बाहर जा रहा है, कोई भी ऐसा कार्य जो आपको लगता है इसमें बाधाएं आ रही है, एक काली मिर्ची का दाना लेकर मुख्य दरवाजे पर रख के पैर से कुचलते हुए उसे आप बाहर निकल जाइए महादेव का नाम का स्मरण करते हुए। आपका कोई भी ऐसा कार्य नहीं है जो कि महादेव की कृपा से पूर्ण ना हो। आपकी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। ये जो आपको उपाय बताए हैं ध्यानपूर्वक करिएगा। और साल की विशेष रात्रि है, रात्रि जागरण जरूर करिएगा हो सके तो, और महादेव का दोनों दिनों में जाकर पूजन अर्चन करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, मेरी आवाज पहली बार सुन रहे हैं तो शिव भक्ति मार्ग को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता रानी दोस्तों।